Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
Hello friends, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल STUDY WORLD में। मैं आज आपके लिए लाइट तथा plane mirror से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इससे पहले आप मेरे प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें, क्योंकि मैंने उसमें लाइट तथा plane mirror से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को क्लियर किया है और इस क्वेश्चन को समझने में भी आपको काफ़ी आसानी होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज के अपने इस नए वीडियो को। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, on which theory nature of light depends upon, यानी प्रकाश की प्रकृति किस सिद्धांत पर निर्भर करती है। तो मैंने आपको बताया है कि लाइट हैज डुअल नेचर, यानी प्रकाश के पास दोहरी प्रकृति होती है। तो इसलिए इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा, क्योंकि लाइट के पास वेव नेचर तथा पार्टिकल नेचर दोनों होता है। इससे क्वेश्चन और आ सकता है कि वेव थ्योरी को किसने दिया था, तो wave theory was given by Huygens, यानी वेव थ्योरी को हाइगन साहब ने दिया था। और पार्टिकल थ्योरी किसने दिया था? न्यूटन्स ने, सर आइजक न्यूटन। और डुअल नेचर का थ्योरी किसने दिया था? डी ब्रोगली ने। डुअल नेचर का थ्योरी किसने दिया था? डी ब्रोगली, डी ब्रोगली ने। इससे एक और क्वेश्चन आ सकता है कि लाइट किस टाइप्स का वेव है, तो लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। किस प्रकार का वेव है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इसी को हम शॉर्टकट में ई एम डब्ल्यू भी बोलते हैं। और लाइट किस पार्टिकल से मिलकर बना होता है? तो लाइट फोटोन पार्टिकल से मिलकर बना होता है। तो इससे बस यही क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक बार ओवरव्यू ले लेते हैं। वेव थ्योरी किसने दिया था? हाइगन्स। पार्टिकल थ्योरी किसने दिया था? न्यूटन साहब ने। और डुअल नेचर का थ्योरी किसने दिया था? डी ब्रोगली ने। और लाइट किस टाइप्स का वेव है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। और लाइट किस पार्टिकल से मिलकर बना है? फोटोन पार्टिकल से। चलिए क्वेश्चन नंबर टू की ओर। Why light is said to have a dual nature, हम ऐसा क्यों कहते हैं कि प्रकाश दोहरी प्रकृति का होता है? तो इसका, इसका आंसर फर्स्ट के क्वेश्चन में ही छिपा हुआ है, क्योंकि यह वेव तथा पार्टिकल यानी तरंग तथा कण दोनों के सिद्धांत को, दोनों के प्रॉपर्टी को दर्शाता है। तो इसका सही आंसर होगा option number A, it exhibits the properties of waves and particles, यानी यह तरंग तथा कण दोनों के प्रॉपर्टी गुणों को प्रदर्शित करता है। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर, Which object does not reflect more light, यानी कौन सा ऑब्जेक्ट अत्यधिक प्रकाश को रिफ्लेक्ट यानी परावर्तित नहीं करता है। तो पहला ऑप्शन है पॉलिश्ड सरफेस, शाइनिंग सरफेस, ये जो दोनों ही क्या करता है, लाइट को रिफ्लेक्ट, बहुत अधिक रिफ्लेक्ट करता है। तो इसका बच गया क्या गया मेरा option number C unpolished surface. तो इसका सही आंसर होगा unpolished surface. Question number four, name a metal which is the best reflector of light, यानी ऐसा धातु का नाम बताएँ जो प्रकाश का बेस्ट रिफ्लेक्टर माना जाता है, यानी वह सबसे अधिक प्रकाश को परावर्तित करता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी सिल्वर, यानी सिल्वर ऐसा मेटल है जो सबसे अधिक लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। Question number five, an incident ray is, यानी आपतित किरण है, the point at which incident ray fall on the mirror, यानी कि वह पॉइंट जिस पर इंसिडेंट रे टकराता है, तो इससे हम इंसिडेंट पॉइंट बोलते हैं। क्या बोलते हैं इस पॉइंट को? इंसिडेंट पॉइंट। तो ये हमारा ऑप्शन रॉन्ग हो गया। ऑप्शन नंबर बी की ओर चलते हैं। The ray of light which is sent back by the mirror, यानी कह रहा है क्वेश्चन ऑप्शन कह रहा है हमारा कि, कि वह प्रकाश की किरण जो मिरर के द्वारा भेजी जाती है, तो यह भी हमारा गलत है। इसे हम लोग रिफ्लेक्टेड रे बोलते हैं। क्या बोलते हैं? रिफ्लेक्टेड रे। तो ये भी हमारा ऑप्शन गलत हो गया। चलिए ऑप्शन नंबर थर्ड की ओर। The ray of light which fall on the mirror surface, यानी प्रकाश की वह किरण जो मिरर सरफेस पर टकराती है, तो इसे ही हम इंसिडेंट रे बोलते हैं। तो इसका सही आंसर हुआ option number C, the ray of light which is fall on the mirror surface. अब चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। Which statement is correct about the law of reflection, यानी कौन सा कथन लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के लिए सही है। तो हम जानते हैं कि दो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन कितना होता है, दो, sine I is equal to, sorry angle I is equal to, angle I is equal to, one minute, angle I is equal to angle R, and दूसरा लॉ होता है कि the incident ray, normal ray and the reflected ray all all lie in the same plane. तो यानी इसका हमारा यह भी स्टेटमेंट सही हो गया, ऑप्शन नंबर वन स्टेटमेंट सही है। और the angle of reflection is always equal to the angle of incidence, यानी आपतित आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होता है। तो ये दोनों हमारा स्टेटमेंट सही है। थर्ड स्टेटमेंट की ओर चलते हैं, the angle of incident is equal to the angle formed by normal ray, ये स्टेटमेंट गलत है।
The angle of reflection is equal to 90 degree, यह भी स्टेटमेंट गलती गलत है। ऐसा नहीं है कि एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन हमारा हरदम 90 डिग्री का होगा। तो इसका सही है, सही आंसर होगा both A one, both one and two, यानी option number A is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। When a parallel beam of incident light is reflected as a parallel beam in one direction, this reflection is known as, यानी क्वेश्चन कर रहा है कि वह परावर्तन जिसमें समानांतर आती हुई प्रकाश की किरणें परावर्तन के बाद पुनः समानांतर हो जाती है, ऐसे परावर्तन को हम लोग क्या कहते हैं? रेगुलर रिफ्लेक्शन। तो इसका आंसर होगा हमारा रेगुलर रिफ्लेक्शन। और ये किस सरफेस पे होता है? स्मूथ सरफेस पे, यानी यह रिफ्लेक्शन चिकनी सतह पर होती है, स्मूथ, स्मूथ सरफेस पर। और डिफ्यूज रिफ्लेक्शन कैसा होता है? रफ सरफेस पे डिफ्यूज रिफ्लेक्शन। और इसमें क्या होती है कि रिफ्लेक्टेड रे पैरेलल नहीं होती है इंसिडेंट रे की तरह। चलिए question number eight, anything which give out light ray is, यानी वह सभी चीज़ जो प्रकाश की किरण को बाहर निकालता है। तो इमेज कैसे बनता है? प्रकाश की किरणें को मिलने से। तो इसमें ऑप्शन में तीन तो इमेज ही दिया है, वर्चुअल इमेज, रियल इमेज और इमेज। तो ये तीनों ऑप्शन हमारा गलती हो गया, तो बचता है option number C is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की ओर। We see the image of our face when we look into the mirror, it is due to, यानी जब हम मिरर में अपने फेस को देखते हैं तो उसका प्रतिबिंब दिखाई देता है। ऐसा क्यों होता है? तो ऐसा रिफ्लेक्शन के कारण होता है, क्योंकि जब रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट हमारा प्रकाश की किरण हमारे चेहरे से टकरा कर जाती है तो हमारा प्रतिबिंब बनता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, रिफ्लेक्शन। चलिए क्वेश्चन नंबर टेंथ की ओर। The image formed on cinematic, cinematic screen is an example of, यानी वह प्रतिबिंब जो सिने मतलब जिसे हम लोग सिनेमा हॉल में हम लोग देखते हैं, तो उस तो कोई भी प्रतिबिंब जिसे स्क्रीन पर उतारा जा सकता है उसे क्या कहा जाता है? रियल इमेज। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, कि जो कोई भी प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर उतारा जा सकता है उसे क्या कहते हैं? रियल इमेज। और रियल इमेज हमारा हमेशा कैसा होता है? इन्वर्टेड होता है। कैसा होता है? इन्वर्टेड। और उसे प्रोजेक्टर के द्वारा उसका एंगल चेंज करके हम लोग पर्दे पर उसे सीधा देखते हैं। चलिए ऑप्शन नंबर, अब क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की ओर। Your bathroom mirror can be classified as a, तो मैंने आपको बताया है यूजेज ऑफ plane mirror में कि हम बाथरूम में कौन से मिरर का यूज़ करते हैं, plane mirror का। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, प्लेन। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की ओर।
Plane mirror have a fill in blank reflected surface. तो मैंने आपको बताया है कि plane mirror में जो उसका रिफ्लेक्टेड सरफेस है वो क्या होता है, प्लेन या फ्लैट होता है। क्या होता है, प्लेन या फ्लैट। और स्फेरिकल मिरर में, स्फेरिकल मिरर में उसका रिफ्लेक्टेड सरफेस कैसा होता है, कर्व्ड होता है। तो इसका ऑप्शन, इसका सही आंसर होगा फ्लैट। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन की ओर। The image you see in a plane mirror is called a fill in the blanks image because it is not a real physical object. यानी क्वेश्चन कह रहा है कि plane mirror में कौन सा प्रतिबिंब बनता है। तो हम जानते हैं कि plane mirror में काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, यानी वर्चुअल इमेज बनता है। तो इसका सही आंसर होगा वर्चुअल। और वह क्या होता है, इरेक्ट होता है। वर्चुअल इमेज हरदम क्या होता है, इरेक्ट होता है। और पैरेलल में क्या होता है, वह लेटरल इन्वर्टेड होता है, यानी हमें राइट पैरेलल राइट, राइट का लेफ्ट दिखता है और लेफ्ट का राइट दिखता है। तो चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की ओर। A light ray approach a mirror at an angle of 22 degree with the mirror surface. What is the angle of reflection of this light ray? यानी क्वेश्चन कर रहा है कि एक प्रकाश की किरण, एक प्रकाश की किरण, ये plane mirror हो गया, एक प्रकाश की किरण 22 डिग्री एंगल से क्या हो रही है, टकरा रही है। तो इधर भी कितना डिग्री एंगल बनेगा, 22 ही डिग्री एंगल बनेगा। तो, तो ये हम जानते हैं कि एक स्ट्रेट लाइन पे कितना एंगल होता है, 180 डिग्री। तो यानी रिफ्लेक्टेड रे और इंसिडेंट रे के बीच का हम, हम पहले क्या करेंगे, एंगल प-, बत-, पता कर लेंगे। तो 180 माइनस 44 तो क्या हो जाएगा, 10 में से 4 गया 6, 7 में से 4 गया 3 और 1 का 1, यानी 136 डिग्री। और इसको हम क्या कर देंगे अब बाई 2, तो हमारा आ जाएगा टू सिक्स जा ट्वेल्व, टू एट जा सिक्सटीन, यानी 68 डिग्री क्या होगा, angle of incidence equal to angle of reflection. तो इसका सही आंसर होगा option number B, 68 degree. तो देख लीजिएगा फिर से। Question number 15, the phenomenon by which the incident light falling on surface is sent back into the same medium is known as. यानी वह घटना जिसमें आपतित किरण सतह से टकराने के बाद पुनः उसी माध्यम में लौट जाती है, तो उसे हम लोग क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रिफ्लेक्शन। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 16 की ओर। Which of the following is the speed of light, यानी इस, इसमें से प्रकाश का चाल क्या होता है। तो we know that, हम लोग जानते हैं the speed of light in vacuum is three into ten to the power eight metre per second. तो इसका सही आंसर होगा option number D.
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की ओर। A plane mirror is approaching you at a speed of ten metre ten centimetre per second, you can see your image in it, what at what speed will your image approach you. यानी क्वेश्चन कर रहा है कि एक plane mirror की तरफ कोई आदमी 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड से क्या कर रहा है, चल रहा है, तो उसका जो इमेज यहाँ पर बनेगा इसके इक्वल, इक्वल डिस्टेंस पे, इक्वल डिस्टेंस पे वो भी क्या करेगा, 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड से उससे इधर की तरफ मूव करेगा। तो ये दोनों के बीच रिलेटिव मोशन कितना हो जाएगा, 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड। यानी उसे लगेगा कि हमें जो मेरा इमेज है वह 20 सेंटीमीटर पर सेकेंड से मेरी तरफ आ रहा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। इसमें तीन ही ऑप्शन दिया हुआ है। अच्छा चलिए कोई बात नहीं। चलिए क्वेश्चन नंबर एटीन की ओर। Who calculated the speed of light, यानी प्रकाश की चाल की गणना सर्वप्रथम किसने की थी? तो हमारे रोमर साहब ने किया था। प्रकाश एक दार्शनिक थे, एस्ट्रोलॉगर थे, जिन्होंने स्पीड ऑफ लाइट की गणना सर्वप्रथम की थी। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की ओर। For which theory Einstein got Nobel prize, यानी क्वेश्चन कह रहा है कि किस थ्योरी के लिए, किस सिद्धांत के लिए आइंस्टीन को नोबेल प्राइज मिला था। तो आइंस्टीन का सबसे फेमस थ्योरी है थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी। इसी को E is equal to M C square बोला जाता है। एक minute, E is equal to M C square. तो अधिकतर स्टूडेंट इसी पे टिक मार देते हैं कि थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी बहुत ही फेमस आइंस्टीन का थ्योरी था, लेकिन ये जो कि गलत आंसर है। इन्हें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट के लिए नोबेल प्राइज मिला था। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की ओर। If a plane mirror rotate by an angle thirty degree then find the rotation of reflected ray. यानी क्वेश्चन कह रहा है कि एक plane mirror है, ये एक मान लीजिए plane mirror है, यदि इसे तीस डिग्री एंगल से रोटेट किए कर दिया जाए तो यहाँ पे मा तो रोटेट कर दिया जाए तो जो रिफ, जो रिफ्लेक्टेड रे है वो कितना डिग्री टर्न होगी, वह कितना डिग्री टर्न होगी। तो पहले तो मान लीजिए कि रिफ्लेक्टेड रे यहाँ से आया, सॉरी इंसिडेंट रे आया और टर्न हो गई इतना डिग्री पर, तब इस दोनों के बीच का एंगल पता करना है। तो मैंने आपको बताया है कि जब किसी भी plane mirror को थीटा डिग्री एंगल से टर्न किया जाता है तो उसका रिफ्लेक्टेड रे टू थीटा डिग्री से टर्न हो जाता है। तो इसका सही आंसर होगा सिक्सटी।
क्योंकि 30 डिग्री से क्या कर रहे हैं हम, plane mirror को रोटेट कर रहे हैं, तो वो रिफ्लेक्टेड कितना डिग्री से रोटेट करेगा, आप 60 डिग्री से। तो इसका सही आंसर होगा option number D is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 21 की ओर। Time required for light to travel from sun to earth, यानी प्रकाश की किरण को सूर्य से पृथ्वी तक आने में कितना समय लगता है। तो इसका सही आंसर होगा 8 मिनट। ऐसा एग्जैक्टली कोई कोई बुक में आप देखेंगे 8 मिनट 20 सेकेंड, तो उसके हम नियरेस्ट आंसर देते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो ऑप्शन है 8 minute is the correct answer. Question number 22 की ओर। A light bulb is placed between the between two plane mirror inclined at an angle of 60 degree, the number of image formed are. यानी क्वेश्चन कह रहा है कि दो plane mirror है जो 60 डिग्री एंगल पर टर्न है, ये दो plane mirror हो गया, और एक यहाँ पे लाइट बल्ब ग्लो कर रहा है, दोनों यानी बीचों बीच रखा हुआ है, यानी साइमेट्रिक का केस है। तो नंबर ऑफ इमेज बराबर क्या होगा, तो नंबर ऑफ इमेज बराबर हम जानते हैं क्या होता है, 360 बाई थीटा माइनस 1। तो इस पर हम इसका वैल्यू को क्या करेंगे, पुट कर देंगे, तो आंसर आ जाएगा हमारा 60, तो 6 से कट जाएगा, 6 माइनस 1 इक्वल टू 5, 5। तो option number B is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 23 की ओर। A ray of light incident on a plane mirror at an angle of 30 degree, that the deviation produced in the ray is. यानी क्वेश्चन कर रहा है कि एक प्रकाश की किरण इस plane mirror से 30 डिग्री एंगल बना रही है, इसी 30 डिग्री, इसको हम लोग क्या कहते हैं, glancing angle. G equal to 30 degree दिया है, तो डेल्टा निकालना है, तो हम, हम जानते हैं कि डेल्टा इक्वल टू क्या होता है, टू जी। तो इसका सही आंसर होगा 60 डिग्री, यानी option number C is the correct answer. चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की ओर। Two plane mirror are at right angle to each other, यानी दो plane mirror राइट एंगल पर स्थित है, यानी 90 डिग्री पर, दोनों के बीच का एंगल कितना है, 90 degree. A man stand between, यानी एक आदमी खड़ा है बीचों बीच, ये आदमी हो गया। चलिए Then and comb his hair, यानी और अपने विथ his right hand, यानी और अपने बाल को कंघा कर रहा है दाहिने हाथ से। तो in how many of the image will be seen using his right hand, यानी कितने प्रतिबिंब में उसे दिखाई देगा कि वो अपने दाहिने हाथ से कंघा कर रहा है। तो पहले हम नंबर ऑफ इमेज निकाल लेंगे। तो number of image equal to होता है थ्री सिक्सटी, एंगल कितना है जी ninety degree minus one minus one यानी आ जाएगा थ्री। तो यानी नंबर ऑफ इमेज हो गया थ्री। हमारा नंबर ऑफ इमेज कितना हो गया थ्री। तो थ्री में तो लेकिन उसे दो में क्या दिखाई देगा कि वो अपने लेफ्ट हैंड से कंघा कर रहा है, सिर्फ एक ही इमेज में उसे दिखाई देगा कि वो अपने दाहिने हाथ से कंघा कर रहा है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव की ओर। Find the angle between two plane mirror at which incident ray light incident ray becomes parallel to the emergent ray. यानी क्वेश्चन कर रहा है कि किस कोण पर दो plane mirror हैं, किस कोण पर इंसिडेंट रे इमर्जेंट रे के पैरेलल हो जाती है। तो हम मैंने आपको बताया है कि प्रॉपर्टीज ऑफ लाइट में कि जब दो plane mirror को 90 एंगल पर 90 डिग्री के एंगल पर रखा जाएगा तो इंसिडेंट रे इमर्जेंट रे के क्या होती है, पैरेलल होती है। इंसिडेंट रे हो गया ये इमर्जेंट रे, यह हो गया इंसिडेंट रे और इसे कहेंगे हम इमर्जेंट रे, और ये क्या होगी 90 डिग्री पर रखने पर plane mirror क्या हो जाएगा, इंसिडेंट रे इमर्जेंट रे के पैरेलल हो जाएगा। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स की ओर। Find the number of image when two plane mirror are parallel, यानी क्वेश्चन कह रहा है कि दो plane mirror को एक दूसरे के पैरेलल रख दिया जाए तो नंबर ऑफ इमेज बताइए। तो पहले हम थीटा थीटा निकालेंगे तो थीटा हमारा क्या होगा जीरो डिग्री। अब कोई भी नंबर को जीरो से डिवाइड देने पे क्या होता है, इनफाइनाइट आता है, इन्फिनिटिव आता है। तो हमारा जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इन्फिनिटी, यानी कि दो plane mirror अगर पैरेलल में हो तो उसमें अनंत प्रतिबिंब बनेंगे। या आप कहीं भी गए होंगे शॉपिंग मॉल में तो ट्रायल रूम में देखे होंगे कि नंबर ऑफ इमेज क्या होता है, बहुत अधिक बनता है, क्योंकि वहाँ चारों तरफ से उसमें मिरर रहता है। तो एक दो दो मिरर जब पैरेलल रहती है तो हमें क्या दिखाई देता है कि नंबर ऑफ इमेज बहुत सारा उसमें बन रहा है। तो इसका ऑप्शन आंसर क्या होगा, इनफाइनाइट। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की ओर। Find the nature of image whose magnification plus one, यानी प्रतिबिंब की प्रकृति बताइए जिसका आवर्धन क्षमता क्या है, प्लस वन है। तो प्लस का मीनिंग होता है कि इमेज कैसी है, सीधी है। इमेज कैसी है, सीधी। प्लस पॉजिटिव मीन्स इमेज क्या होता है, सीधा। निगेटिव मीन्स इमेज उल्टा। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या है, प्लस है, तो हम तो ये देख रहे हैं कि यह हमारा ऑप्शन सही हो सकता है, यह तो बिल्कुल गलत है। फिर लेकिन क्वेश्चन क्या है, इरेक्ट एंड वर्चुअल, सही बात है कि जो भी प्रतिबिंब सीधा होता है वह क्या होता है, काल्पनिक होता है। तो सबसे इसका सूटेबल जो ऑप्शन होगा वह क्या होगा, इरेक्ट एंड वर्चुअल, यानी हम इरेक्ट को टिक नहीं करेंगे, टिक किसे करेंगे, ऑप्शन नंबर सी को। चलिए क्वेश्चन नंबर 28 की ओर। What is the focal length of plane mirror? Plane mirror का फोकल लेंथ कितना होता है, तो हम जानते हैं फोकस कहाँ बनता है, इन्फिनिटी पे, तो फोकल लेंथ क्या होगा, इनफाइनाइट। इसका आंसर सही होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर 29 की ओर, पावर ऑफ plane mirror, एक मिनट यार कहाँ क्वेश्चन चला गया। Power of question number 29 है, power of the plane mirror is, तो plane mirror का जो पावर होता है वो जीरो डायोप्टर होता है, यानी इसमें कोई उसका जीरो डायोप्टर का पावर होता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए हमारे लास्ट क्वेश्चन की ओर, question number 30। Question number 30 कहाँ है, थर्टी, थर्टी, हाँ, a man is 180 centimetre tall and his eyes are 10 centimetre below the top of his head. In order to see his entire height right from toe to head, he uses plane mirror kept at a distance of 1 meter from him. The minimum length of the plane mirror required is. Question बहुत लंबा है, उसे हमें ध्यान नहीं देना है। नहीं, क्वेश्चन क्या कर रहा है कि एक 180 सेंटीमीटर लंबा आदमी उसको पूरा अपना फुल इमेज देखना है एक plane mirror में, 180 सेंटीमीटर लंबे आदमी को, तो वो plane mirror के यूज कर रहा है, तो उसे कितने मिनिमम लेंथ का, यानी कम से कम लंबाई का plane mirror, कितना लंबाई का plane mirror यूज करेगा। तो हम, मैंने आपको बताया है कि जिसका लेंथ होता है उसका क्या हम करते हैं, आधा plane mirror का यूज करते हैं, यानी 90 सेंटीमीटर की लंबाई का वह plane mirror यूज करेगा। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। चलिए हमारा आज का टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। यदि आपको इसमें से कोई भी क्वेश्चन में कुछ प्रॉब्लम डाउट होता है तो कृपया कमेंट करके हमें बताएं, मैं आपका डाउट को सॉल्व करूंगा। चलिए ओके, गुड बाय।